हैं डॉक्टर मोनिका चौधरी मरेठिया, जो आर्युहोम्यो पॉली क्लिनिक इंदौर में स्त्री रोग, प्रसूति और बांझपन विशेषज्ञ है। डॉक्टर मोनिका, आपका स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं प्रसूति और बांझपन के बारे में।
Thank
अगर आप भी इस बारे में कुछ जानना चाहते हैं, कुछ आपकी जिज्ञासा है इस विषय को लेकर, तो कार्यक्रम के दौरान हमारे टेलीफोन नंबर्स लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। आप इन नंबर्स पर कॉल करके सीधा डॉक्टर मोनिका से सलाह ले सकते हैं। साथ ही डॉक्टर मोनिका के क्लिनिक के नंबर भी लगातार स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। कार्यक्रम के बाद भी आप डॉक्टर मोनिका से सीधा संपर्क कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं चर्चा की। आ, सबसे पहले डॉक्टर मोनिका आपसे यही जानना चाहेंगे कि आखिर आयुर्वेद के अनुसार अगर हम बात करें तो बांझपन क्या है, इसके क्या कारण हो सकते हैं?
जी बिल्कुल, मैं आपको बताना चाहूँगी कि बांझपन जो है एक, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि आम भाषा में अगर Infertility की हम बात करें तो Infertility या फिर बांझपन एक ऐसी बीमारी है जिसमें किसी भी दंपति को अपने संतान की प्राप्ति का ना होना, या फिर अगर बात करें तो इन जनरल अगर एक साल तक अगर कोई दंपति साथ में रिलेशनशिप में है और उसके बाद भी अगर नेचुरली सब चीज़ें ट्राई करने के बाद भी अगर उन्हें संतान की प्राप्ति नहीं होती है एक साल तक, तो हम उसे Infertility या बांझपन कहते हैं। अगर आयुर्वेद से मैं बात करूं तो आयुर्वेद में Infertility को हम लोग बंध्यत्व के नाम से जानते हैं। जैसे कि हमारे पुराने जो महर्षि लोग थे जिन लोगों ने संहिताओं का वर्णन किया हुआ है, संहिताओं के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो Infertility को बंध्यत्व के रूप में उन्होंने कई चीज़ों से कंपेयर किया है और उसके कई सारे कारण और कई सारे ट्रीटमेंट्स को अलग-अलग तरीके से बताया है। जैसे कि अगर हम बात करें कि Infertility के कारण क्या हो सकते हैं या Infertility के बंध्यत्व के पीछे हस्बैंड का रोल है या वाइफ का रोल है, उनके पीछे क्या-क्या कारण हो सकते हैं, तो उसमें मैं आपको बताना चाहूँगी कि बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो इन्वॉल्व होती हैं। जैसे कि अगर हम बात करें फीमेल Infertility की, यानी कि महिलाओं में अगर कोई समस्या है तो महिलाओं में जो समस्याएं होती हैं वो हो सकता है गर्भाशय से संबंधित हो, गर्भाशय से जुड़ी हुई दो ट्यूब्स होती हैं, उन ट्यूब से संबंधित कोई परेशानी हो सकती है, जैसे कि ट्यूबल ब्लॉकेज हो सकता है। गर्भाशय से संबंधित अगर बात करें, गर्भाशय में कोई गांठ हो सकती है जिसे हम आजकल कॉमनली देखते हैं फाइब्रॉइड हो जाते हैं। इसके अलावा अगर बात करें तो गर्भाशय से जुड़ी हुई दो ओवरीज होती हैं जिसमें कि अंडे जो बनते हैं जिसकी जिससे कि संतान उत्पत्ति होती है, उन अंडों की जगह पर वहाँ पर गांठ बनना स्टार्ट हो जाती है, जिसे कि कॉमनली हम लोग पीसीओडी से कंपेयर करते हैं, जो कि पीसीओडी जिसे कहा जाता है।
हम्म।
आजकल हम अगर पाँच पेशेंट अगर हमारे पास आ रहे हैं तो हम लोग देखेंगे कि उसमें से दो या तीन पेशेंट्स ऐसे होते हैं जिन्हें किसी कारणवश बच्चा नहीं हो पाता है। तो उन सभी के पीछे बहुत सारे रीजंस होते हैं कि जिसके पीछे पीसीओडी हो सकता है, यूट्राइन फाइब्रॉइड हो सकता है, ट्यूबल ब्लॉकेज हो सकता है, बहुत सारी परेशानियां हैं जैसे कि हार्मोनल इम्बैलेंस हो सकता है। हार्मोनल इम्बैलेंस की वजह से कई सारे जो हार्मोन्स बच्चेदानी के ऊपर काम करने वाले होते हैं उनकी वजह से बच्चा नहीं हो पाता है या अंडा अच्छे से बन नहीं पाता है। इसके अलावा और भी कई सारे डिटेल में मैं फैक्टर्स आगे आपसे डिस्कस करना चाहूँगी।
जी, चलिए, कारण तो आपने बताया है कि आखिर इससे हम अगर आयुर्वेद के भाषा में समझें तो क्या होता है और क्या रीजंस हो सकते हैं, कारण हो सकते हैं। डॉक्टर मोनिका, ये भी बताइए दर्शकों की जो ट्रीटमेंट आपने बताया है आयुर्वेद में हम समझें तो इसके क्या आयुर्वेद में ट्रीटमेंट इलाज संभव है, और अगर संभव है तो ये भी बताइए कि मरीज को आखिर जो इलाज है वो कब से शुरू करवाना चाहिए।
जी बिल्कुल, मैं आपको बताना चाहूँगी कि ट्रीटमेंट्स को भी जो आयुर्वेद में है उसको आ, सभी कारणों के हिसाब से डिवाइड किया गया है। अगर मैं आपको, जैसे अभी मैंने आपसे डिस्कस किया कि कितने सारे कारण हैं, तो फीमेल Infertility और मेल Infertility दो अलग-अलग चीज़ें हैं। तो क्योंकि Infertility की हम बात करें तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ फीमेल्स के साथ ही कोई कारण हो सकते हैं, मेल्स के साथ भी काफ़ी सारे कारण हो सकते हैं, जैसे स्पर्म काउंट्स का कम होना और इन सब चीज़ों को लेके। तो मैं आपको एक कारण के हिसाब से इन चीज़ों के ट्रीटमेंट जो है वो डिस्क्राइब करना चाहूँगी कि जैसे अगर हम बात करें कि ट्यूबल ब्लॉकेज है, अगर अगर फॉर एग्जांपल एक पेशेंट है जिसे दो तीन साल हो गए हैं उसकी शादी को, और उसके बाद भी वो उसने आ, कुछ इन्वेस्टिगेशन, जैसे बेसिक इन्वेस्टिगेशन अगर हम देखें कि उसने सोनोग्राफी वगैरह और सब चीज़ें वो करवा चुकी है, लेकिन उसके बाद भी अगर उसे बच्चा नहीं हो रहा है तो हम फिर कुछ आगे फर्दर इन्वेस्टिगेशंस के लिए जाते हैं। जिन फर्दर इन्वेस्टिगेशंस में एक हिस्ट्रोसैल्पिंजोग्राफी करके एक टेस्ट होता है जिस जिससे हमें ट्यूब्स के पेटेंट होने का या ब्लॉक होने की बीमारी का पता चलता है। तो अगर कहीं ना कहीं अगर पेशेंट को हमें पता चलता है कि ट्यूबल अगर ब्लॉकेज है तो उसके ट्रीटमेंट्स में हम स्टार्ट, हमारा सबसे मेन जो ट्रीटमेंट होता है आयुर्वेद में वो होता है उत्तर बस्ती का। उत्तर बस्ती एक केरलीय पंचकर्म थेरेपी है जिसमें कि ये बिल्कुल भी कोई सर्जिकल ट्रीटमेंट नहीं है, क्योंकि मैं ये दर्शकों को अपने जानकारी देना चाहूँगी, क्योंकि कई सारे लोगों को ऐसा लगता है कि आयुर्वेद में जो कुछ ट्रीटमेंट जो स्त्री रोग संबंधित होते हैं वो शायद हो सकता है कि कोई सर्जरी से रिलेटेड हो, लेकिन मैं आपको क्लियरली ये चीज़ समझाना चाहूँगी कि जो उत्तर बस्ती है वो बिल्कुल नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट है, जिसमें बिल्कुल भी पेन भी नहीं होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसमें एक छोटा सा प्रोसीजर सिर्फ टेन टू फिफ्टीन मिनट्स का होता है, जिसमें कि हम फाइव टू फाइव एम एल वाली सिरिंज या टेन एम एल वाली सिरिंज से हम लोग उसमें कुछ मेडिकेटेड ऑयल या मेडिकेटेड जो घी वगैरह होता है, हम उसको यूट्रस के अंदर इंसर्ट करते हैं।
हम्म।
वो या तो गर्भाशय मार्ग से होता है या फिर मूत्र मार्ग से होता है, जिससे कि इजीली तीन महीने से छः महीने के अंतराल पे ट्यूबल ब्लॉकेज जो है वो इजीली खुल जाता है।
हम्म।
इवन मैं आपको बताना चाहूँगी कि अगर हम दूसरे पैथीज़ में अगर बात करें तो कुछ ट्रीटमेंट्स ऐसे होते हैं जिनकी बहुत ज़्यादा कोई श्योरिटी नहीं होती है, जो कि जो पहले से अगर कोई ट्रीटमेंट अगर चला आ रहा होता है आ, मतलब उसकी कोई श्योरिटी नहीं है कि वो कितने दिनों तक पेशेंट के ऊपर उसका इफ़ेक्ट रहेगा।
हम्म।
कई बार होता है कि उसका रिकरेंस छः महीने में फिर से हो जाता है। बात करें पीसीओडी की, अगर पीसीओडी बहुत कॉमन आजकल टीनेजर्स, यंग गर्ल्स, बहुत सारे फीमेल्स में हमें देखने को मिलता है, जिसकी वजह से ओबेसिटी वगैरह बहुत सारे परेशानियां होती हैं।
जी। हम्म।
तो उन चीज़ों में क्या होता है कि पेशेंट जब तक ट्रीटमेंट लेता है तब तक उसे रिलीफ रहता है, लेकिन अगर वो उस चीज़ को बंद कर दे, ट्रीटमेंट बंद कर दे, तो उसे फिर से वो परेशानी होने के चांसेस हैं।
जी।
लेकिन अगर वो आयुर्वेद ट्रीटमेंट्स के थ्रू अगर इन सब चीज़ों में जाता है, अगर आयुर्वेद ट्रीटमेंट लेता है, तो डेफिनेटली उसे 80% तक उसे रिजल्ट्स मिलने के चांसेस होते हैं।
ये बिल्कुल ठीक कहा आपने, यानी हम कह सकते हैं कि जी बिल्कुल, आयुर्वेद से भी बांझपन का इलाज संभव है।
तो ये मैंने आपको बताया कि ट्रीटमेंट किस किस तरीके से है। मतलब
दर्शकों को एक बार फिर हम बता दें, डॉ. मोनिका चौधरी मरेठिया के क्लिनिक का एड्रेस और उनका व्यक्तिगत जो पर्सनल फ़ोन नंबर है वो भी हम आपको दिखा रहे हैं। कार्यक्रम खत्म होने के बाद आप व्यक्तिगत उनसे सलाह ले सकते हैं, संपर्क कर सकते हैं। और इस कार्यक्रम के दौरान भी अगर आप कुछ सवाल पूछना चाहते हैं तो बंसल न्यूज़ के नंबर्स लगातार फ्लैश हो रहे हैं। डॉक्टर मोनिका, ये भी हम जानना चाहेंगे, अभी अभी आपने बात की इलाज के अलग अलग दवाइयों से प्रोसीजर्स की, इसके अलावा क्या ये सम, क्या ये इतना पर्याप्त है, काफ़ी है, या फिर इसके अलावा स्पेशल डाइट जैसे हम डायरेक्टरी मैनेजमेंट या दिनचर्या के आयुर्वेद में बताया है, उसकी भी हमें कुछ आवश्यकता है प्रिकॉशंस लेने की, इससे भी संभव है?
जी बिल्कुल बिल्कुल, मैं आपको बताना चाहूँगी कि डाइटरी मैनेजमेंट उन लोगों के लिए ज़रूरी है कि ये तो मैंने आपको सारे जो है वो ऑर्गन डिफिशिएंसी या ऑर्गन डिसफंक्शन जो होते हैं वो मैंने उसके बारे में आपको कारण एक्सप्लेन किए। इसके अलावा मैं आपको बताना चाहूँगी कि Infertility में सबसे बड़ा रोल होता है एज फैक्टर का।
हम्म।
अगर हम देखें तो आजकल कपल्स की शादियाँ, मतलब आजकल के जो यंग लड़के लड़कियाँ हैं उन लोगों को शादी बहुत लेट होती है आजकल।
हम्म।
जैसे उन लोगों को पहले अपना करियर डेवलप करना है, उसके बाद अपनी लाइफ सेटल करना है, उसके बाद वो लोग शादी का डिसीज़न लेते हैं। शादी का डिसीज़न लेने के बाद भी कई बार ऐसा होता है कि उनके दोनों हस्बैंड वाइफ अगर वर्किंग हैं, दोनों जॉब में हैं, तो कई बार ऐसा होता है कि वो लोग दो या तीन साल चार साल तक तो वो बेबी की प्लानिंग करते ही नहीं है। उनके हिसाब से ये रहता है कि पहले करियर सेट हो जाए, उसके बाद हम बेबी के लिए प्लान करें। तो इन चीज़ों में क्या होता है कि एक हमारे आयुर्वेद में एक चीज़ बताई गई है जिसे मैं आपको बताना चाहूँगी कि बीजांश दुष्टि, बीजांश दुष्टि करके एक वर्ड डिफाइन किया गया है, जिसे कि हम लोग उसको एक कंपैरिजन दिया गया है कि एक अच्छा जो एक बीज होता है उससे एक बहुत अच्छा पौधा डेवलप होता है।
जी। हम्म।
अगर एक सीड बहुत स्ट्रांग है तो वो एक बहुत अच्छा प्लांट ग्रो करेगा।
जी।
उसी तरह अगर हम देखें तो फीमेल का जो एग है या मेल का जो स्पर्म है, अगर उन दोनों को देखें तो हम उन्हें भी सीड के साथ कंपेयर करते हैं कि अगर वो स्ट्रांग नहीं है, अगर कहीं ना कहीं उस सीड की इतनी पोटेंसी नहीं है कि वो एक बेबी डेवलप कर पाए, यानी कि फर्टिलाइजेशन उसका प्रॉपर हो पाए या वो आगे उसकी प्रोसेस हो पाए, तो डेफिनेटली उन लोगों को प्रॉब्लम आती है।
हम्म। जी। हम्म।
तो मैं बात कर रही थी एज की, तो जैसे जैसे एज बढ़ती है वैसे वैसे जो हार्मोन्स होते हैं वो हार्मोन्स में भी काफ़ी सारे चेंजेस आने की वजह से उस एग की पोटेंसी कम हो जाती है।
जी। बिल्कुल।
उन एग या स्पर्म की पोटेंसी कम होने की वजह से भी कई बार प्रेगनेंसी होने में बहुत प्रॉब्लम आती है पेशेंट्स को।
हम्म।
इसके अलावा जो वर्किंग फीमेल्स हैं या वर्किंग मेल्स हैं, उनके आजकल जो वर्किंग होने की वजह से जो स्ट्रेस है, उनका वर्कलोड वगैरह होने की वजह से जो स्ट्रेस है, या घर पर या परिवार से रिलेटेड अगर कोई स्ट्रेस है, तो उन सब चीज़ों का भी हार्मोनल बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट इन सब चीज़ों पे पड़ता है।
जी। हम्म। ये बिल्कुल ठीक कहा आपने, अलग-अलग रीजंस हो सकते हैं। फिलहाल कार्यक्रम में हम एक कॉलर को शामिल कर लेते हैं। हमारे साथ इस वक्त जितेंद्र जी हमारे साथ जुड़ गए हैं, जो कि शाजापुर से हमें फोन कॉल कर रहे हैं। जितेंद्र जी, स्वागत है आपका कार्यक्रम में। क्या सवाल है आपका, पूछिए।
हेलो।
जी।
सर मेरा सवाल है कि किसी भी पेशेंट को स्पर्म काउंट निल है
हम्म।
तो उस कंडीशन में क्या होगा?
जी डॉक्टर मोनिका, क्या कहेंगे आप?
जी, अगर किसी भी पेशेंट में अगर स्पर्म काउंट अगर कम है तो उस स्पर्म काउंट के कम होने के कई सारे रीजंस हो सकते हैं। उन रीजंस में ये हो सकता है कि कहीं ना कहीं ट्यूबल्स में कोई ट्यूब्स में कोई रुकावट हो सकती है, या फिर कहीं ना कहीं स्क्रोटल कोई प्रॉब्लम हो सकती है, जैसे टेस्टिस का प्रॉपरली डेवलप ना हो पाना, या इनसे रिलेटेड कई सारी परेशानियां हो सकती हैं। या कई बार होता है कि टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जो मेल्स में पाया जाता है, कई बार उसकी कमी की वजह से भी स्पर्म काउंट जो है वो नील या कम हो जाता है। तो डेफिनेटली आयुर्वेद में बहुत सारे ऐसे मेडिसिन्स हैं जिनके यूज़ की वजह से हम लोग हम लोगों को बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। तो जो लोग, जिन लोगों को अभी तक के लिए मैं एडवाइस करना चाहूँगी कि जिन लोगों को अभी तक कोई सफलता स्पर्म काउंट की वजह से या फिर एजोस्पर्मिया वगैरह जैसे प्रॉब्लम्स की वजह से अगर उन्हें आ, बच्चा नहीं हुआ है या संतानहीनता अगर है, तो डेफिनेटली आपको आयुर्वेद अपनाना चाहिए।
हम्म।
जी, चलिए फिलहाल हम एक और सवाल जो मेरे जहन में आ रहा है, डॉक्टर मोनिका ये भी बताइए, क्योंकि आजकल ठीक है आयुर्वेद से तो संभव इलाज, संभव है इलाज, आपने जैसा कि बताया, लेकिन आजकल जनरली लोग आईवीएफ जैसी पद्धति की तरफ भी जाते हैं। आप क्या राय रखती हैं, आप क्या दर्शकों को एडवाइस करेंगी, आईवीएफ या आयुर्वेद?
आईवीएफ या आयुर्वेद दो अलग अलग चीज़ें हैं एक्चुअली। मैं सबसे पहले बताना चाहूँगी कि आईवीएफ जो टेक्निक है वो एक अपने आप में एक अलग प्रोसीजर है और आयुर्वेद के प्रोसीजर्स जो हैं वो एक अलग है।
हम्म।
हम, मैं आपको सबसे पहले मैं चूँकि आयुर्वेद से हूँ तो मैं पहले आयुर्वेद का आपको बताऊँगी कि आयुर्वेद में हम लोग जो ट्रीटमेंट करते हैं वो तीन स्टेजेस में करते हैं। जैसे फर्स्ट स्टेज हो गया कि हम सबसे पहले प्री कंसेप्शनल हम लोग ट्रीटमेंट करते हैं कि अगर कोई भी पेशेंट जिन्हें प्रेगनेंसी नहीं हो पा रही है तो हम लोग उन्हें पहले ट्रीटमेंट करेंगे प्री कंसेप्शनल, यानी गर्भ धारण करने से पहले अगर उन्हें गर्भ धारण करने में कोई परेशानी आ रही है तो हम लोग सबसे पहले उनका डिटॉक्सिफिकेशन जैसे प्रोसेस जो है, जैसे कि आ, सबसे पहले हम सारे डाइट्स वगैरह सब कुछ फॉलो करवाने के बाद मेडिकेटेड ऑयल वगैरह इन सब चीज़ों से इंटरनली हम लोग डिटॉक्सिफिकेशन करने के बाद हम लोग प्रॉपरली उनकी काउंसलिंग करने के बाद हम लोग प्लान करते हैं कि इनको अब प्रेगनेंसी प्लान करना है।
हम्म।
फिर एक एक उचित काल जो एक राइट टाइम जो होता है वो भी हमारे आयुर्वेद में उसका डिस्क्रिप्शन दिया गया है। उस हिसाब से हम लोग उन सब चीज़ों को भी हम लोग उनको एक्सप्लेन करने के बाद हम सब चीज़ें बताते हैं। उसके यहीं पर ट्रीटमेंट ये नहीं है कि कंसेप्शन हुआ और ट्रीटमेंट ख़त्म हो गया। कंसेप्शन होने के बाद भी हम फुल प्रेगनेंसी तक हम लोगों को हमारे इसमें आयुर्वेद में गर्भिणी परिचर्या करके, जैसे कि हेल्दी, जिससे कि हेल्दी प्रेगनेंसी हो, जिन लोगों को पहले अबॉर्शन वगैरह की अगर हिस्ट्री हो या आ, किसी कारणवश तीन महीने या चार महीने पाँच महीने में गर्भाशय में इतनी ज़्यादा अगर स्ट्रेंथ ना होने की वजह से या उसकी कैपेबिलिटी ना होने से या बच्चेदानी का मुंह खुल जाने की वजह से अगर कोई अबॉर्शन हो जाता है, उन सब चीज़ों के लिए, उन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम लोग तीन स्टेजेस में इन सब के ट्रीटमेंट हम लोग प्लान करते हैं।
हम्म। चलिए जी।
अब मैं आपको बताना चाहूँगी आईवीएफ।
जी।
आईवीएफ एक्चुअली अगर हम देखें तो ये एक ऐसी टेक्निक है जिसमें स्पर्म और एग को लेकर कृत्रिम तरीके से बच्चे को, एम्ब्रियो को बना के और वो लोग ट्रांसफ़र करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो मैं ये नहीं कहूँगी उसमें सक्सेसफुल होने के चांसेस भी होते हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन आ, मैं एक चीज़ ये भी बताना चाहूँगी कि कई बार जैसे मैंने आपको अभी पहले इस चीज़ को डिस्कस किया कि आ, जब एज एक फैक्टर हो जाता है या स्ट्रेस हो जाता है तो कहीं ना कहीं एक एग और स्पर्म की जो क्वालिटी होती है वो इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं हो पाती कि जिसकी वजह से आ, आप आ, होता है ना कि आजकल लोगों में देखने को मिलता है कि इतना पेशेंस नहीं होता।
हम्म। हम्म।
अगर वन ईयर टू ईयर उनकी शादी को हो गया और अगर वो कंसीव नहीं कर पा रहे हैं तो वो डायरेक्टली वो लोग आईवीएफ सेंटर्स पे चले जाते हैं और वो लोग प्रीफर करते हैं कि हमें हमारे पास इतना ज़्यादा पेशेंस नहीं है, हम लोग ज़्यादा ट्रीटमेंट नहीं लेंगे, हमें एक महीने दो महीने में बस हमें कंसीव हो जाए, और वो लोग आईवीएफ टेक्निक को अपना लेते हैं।
हम्म।
लेकिन वो इन चीज़ों को शायद वो इन चीज़ों को थोड़ा नज़रअंदाज कर देते हैं कि आ, कहीं ना कहीं उनके एग या स्पर्म की क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है या उनकी पोटेंसी इतनी अच्छी नहीं है कि अगर वो आईवीएफ प्रोसीजर के लिए भी जाएंगे अपने एग और अपने स्पर्म के साथ तो उसके अनसक्सेसफुल होने के चांसेस हो सकते हैं।
हम्म।
तो आईवीएफ और आयुर्वेद को कंपेयर तो नहीं कर सकते, लेकिन हाँ मैं ये ज़रूर कहूँगी कि अगर किसी कारणवश जो लोग आईवीएफ फेलियर को फेस कर चुके हैं, जिनके दो बार तीन बार चार बार अगर आईवीएफ फेलियर हो चुके हैं, तो उनको डेफिनेटली आयुर्वेद की तरफ थोड़ा सा आ, जाना चाहिए। आयुर्वेद से पूरा डिटॉक्सिफिकेशन होने के बाद सारा आ, वो डेफिनेटली उनकी बॉडी इस आ, उससे प्रिपेयर हो जाएगी कि वो अगर आगे बाई चांस अगर आयुर्वेद से, वैसे तो मैं नहीं कहूँगी आयुर्वेद से डेफिनेटली उनको कंसीव होने के चांसेस हैं, लेकिन अगर बाई चांस उन्हें फिर से आईवीएफ की तरफ अगर जाना भी पड़े तो उनकी बॉडी इस तरीके से प्रिपेयर हो जाएगी कि वो आईवीएफ अगर करवाएंगे तो डेफिनेटली उनका आईवीएफ भी सक्सेसफुल होगा।
हम्म। हम्म।
तो मैं ये नहीं कहूँगी कि आयुर्वेद बेस्ट है या आईवीएफ बेस्ट है। आईवीएफ अब एक अपने आप में अलग टेक्निक है और आयुर्वेद एक अपने अलग अलग ही ट्रीटमेंट है आयुर्वेद के जो है।
हम्म। चलिए, फिलहाल बहुत बेहतर तरीके से डॉक्टर मोनिका ने समझाया है आईवीएफ और दूसरी तरफ हम अगर बात करें दूसरी पद्धति से आयुर्वेद के तरह से। फिलहाल एक कॉलर हमारे साथ इस वक्त जुड़ गई हैं, संगीता जी हमें शाजापुर से फोन कॉल कर रही हैं। संगीता जी अपना सवाल पूछिए।
सर मेरा सवाल है कि क्या चालीस या पैंतालीस के बाद प्रेगनेंसी हो सकती है?
जी, एक बार फिर से दोहराएं अपना सवाल।
मेरा सवाल है कि क्या चालीस या पैंतालीस साल के बाद प्रेग्नेंट हो सकते हैं क्या?
जी, डॉक्टर मोनिका क्या कहेंगे आप जवाब?
जी आ, मैं इस पर ये कहना चाहूँगी कि 40 से 45 की उम्र में अगर मैं आपसे, जैसे अभी आपने मैंने आपको थोड़ी देर पहले अभी बताया कि एग और स्पर्म की पोटेंसी पे बहुत कुछ डिपेंड करता है। डिपेंड करता है, एक ऐसा एक हार्मोन हमारी बॉडी में होता है AMH, anti Mullerian hormone, जिसकी आ, जिसके टेस्ट करवाना हमें बहुत ज़रूरी है। अगर इनके पास पहले से अगर कोई बच्चा नहीं है और अगर वो चाहते हैं कि 40-45 की एज में अगर वो प्रेगनेंसी प्लान करना चाहते हैं तो डेफिनेटली उन्हें पहले इन सब टेस्ट के लिए जाना पड़ेगा।
हम्म।
उसके बाद उनकी बॉडी उस, उनका यूट्रस जो है वो उस लायक है या नहीं है कि वो एक अगर आगे प्रेगनेंसी प्लान करते हैं तो वो बच्चा उसमें ग्रो कर पाएगा या नहीं। इन सब चीज़ों के लिए पहले जानना बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि 40-45 की उम्र में कोई लेडी जो है वो प्रेग्नेंट नहीं हो सकती, वो प्रेग्नेंट हो सकती है अगर कोई कॉम्प्लिकेशंस ना हो तो।
हम्म।
डेफिनेटली अगर एग और इन सब चीज़ों में अगर सब में पोटेंसी वगैरह सब कुछ अगर नॉर्मल है तो डेफिनेटली वो भी एक नॉर्मल डिलीवर, एक बेबी नॉर्मल डिलीवर कर सकती है। लेकिन अगर कहीं ना कहीं अगर हार्मोन्स वगैरह या फिर किसी भी हार्मोन्स वगैरह में या इनमें कहीं पे भी अगर कमी है या एग या स्पर्म या इन सब चीज़ों को काफ़ी सारे फैक्टर्स जो होते हैं यूट्रस से रिलेटेड या ट्यूब से रिलेटेड, ओवरी से रिलेटेड, अगर डेफिनेटली सब चीज़ें नॉर्मल हैं तो वो बिल्कुल प्लान कर सकते हैं।
चलिए डॉक्टर मोनिका, हमने आपसे इलाज की तो बात की कि आखिर आयुर्वेद की पद्धति से भी यह संभव है इलाज, डाइट की भी बात की, लेकिन हम देख रहे हैं आजकल बदलते ज़माने के साथ लोग योगा को, व्यायाम को, एक्सरसाइज को काफ़ी अपना रहे हैं, तो क्या Infertility योगा का भी इसमें कोई रोल है? योगा का, एक्सरसाइज का इसमें कितना अहम रोल है?
योगा का और एक्सरसाइज का, जैसे कि मैंने अभी आपसे मैं थोड़ी देर पहले वही एक बता रही थी कि जैसे हमने कारणों को देखा कि यूट्रस है, यूट्रस से रिलेटेड ट्यूब्स हैं, ट्यूब्स है, ओवरी है, सर्विक्स है, ये पूरा मैं जो आपको बता रही हूँ ये सारा एक गर्भाशय की जो रचना है जो भगवान ने एक फीमेल को दिया है।
हम्म।
तो डेफिनेटली इसमें क्या है कि अगर स्ट्रेस और एज, एज फैक्टर अगर कहीं ना कहीं है तो अगर जैसे आजकल देखा जाता है कि सारे कपल्स जो है वो लेट प्लान करते हैं, अगर लेट प्लान करते हैं तो उनकी लाइफस्टाइल को अगर हम देखें तो वो सुबह से उठकर उनका ऑफिस या ऑफिस के बाद लेट नाइट तक उनका जगना और लेट नाइट तक उनके जगने के बाद फिर से अगेन सुबह उठकर आपको ऑफिस जाना है, घर पर, मतलब वो प्रॉपरली अपनी जो है हेल्थ है, अपनी हेल्थ को बिल्कुल भी टाइम नहीं दे पाते हैं।
हम्म।
आजकल अगर देखा जाए तो लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स काफ़ी सारे हो चुके हैं जिनकी वजह से आ, पे, पे, जो पेशेंट्स हैं उनको एक प्रॉपर एक्सरसाइज, प्रॉपर योगा, इन सब की बहुत ज़रूरत है।
हम्म।
प्रॉपर एक्सरसाइज और योगा में अगर हम देखें तो जो आ, अगर देखा जाए तो जो पेशेंट्स की लाइफ बहुत ज़्यादा अगर स्ट्रेसफुल है या वो बहुत ज़्यादा हस्बैंड वाइफ के बीच में अगर बहुत ज़्यादा तनाव है और ये सब चीज़ें हैं तो उन्हें योगा, मेडिटेशन, इन सब चीज़ों के साथ अपनी शुरुआत करनी चाहिए।
जी।
इन योगा मेडिटेशंस की वजह से बहुत अच्छे हार्मोनल जो इम्बैलेंस जिनके साथ होते हैं उनके हार्मोन बैलेंस होने के लिए बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं।
बिल्कुल।
तो मेडिसिन्स के साथ साथ अगर आप योगा और एक्सरसाइज को भी फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे।
बिल्कुल, हम यानी कारगर इसे कह सकते हैं कि योगा भी इसमें काफ़ी कारगर साबित होती है। डॉक्टर मोनिका, चूंकि समय की अपनी एक सीमा है और समय की नज़ाकत को ध्यान में रखते हुए बेहद संक्षिप्त में मैं एक आखिरी सवाल आपसे पूछ रहा हूँ। कोई नेचुरल तरीके से आप सजेस्ट करना चाहेंगे दर्शकों को, कोई नेचुरल ऐसा तरीका, नेचुरल जो प्रेगनेंसी प्लान करने से पहले स्वस्थ रहने के लिए घर पे ही कोई कपल अपना सके?
नेचुरल तरीके जैसे कि मैंने आ, बताया आपको, नेचुरल तरीका सबसे पहले यही है कि आजकल अगर हम उनके कारणों पे जाएं तो पीसीओडी और ये सब चीज़ें जो हैं ये सब लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स में आ, आता है, एक कैटेगरी है। तो एक कैटेगरी है जो लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है, उसके अंदर पीसीओडी है, उसके अंदर हार्मोनल इम्बैलेंस है, मेंस्ट्रुअ मेंस्ट्रुएशन का इरेगुलर होना, किसी भी फीमेल्स के पीरियड्स इरेगुलर है, कई बार क्या होता है उनको बहुत ज़्यादा हैवी ब्लीडिंग होती है, किसी को बहुत कम ब्लीडिंग होती है। इन सब चीज़ों को अगर हम ओवरऑल अगर एक देखें तो ओवरऑल देखने के बाद उसका निष्कर्ष यही निकलता है कि आपको आपकी दिनचर्या बहुत अच्छे से रखनी है। आपकी दिनचर्या एक प्रॉपर तरीके से, जैसे कि एक आ, हमारे आ, शास्त्रों में बताया है कि आपको ब्रह्म मुहूर्त में उठकर और एक्सरसाइज वगैरह करके फॉलो करके एक अपने काम को शुरुआत अपने काम की शुरुआत करनी चाहिए। तो इन सब चीज़ों को फॉलो करके ही आ, मैं कहूँगी कि अगर आप दो तीन महीने बाद अगर आप लोग प्लान करते हैं कि आपको प्रेगनेंसी प्लान करना है तो आप लोग अपनी दिनचर्या को पहले सुधारें।
जी।
सबसे पहले आप अपना आ, सोने का टाइम और ये सब चीज़ें फिक्स करें। आपका एक आ, जो वर्किंग लेडीज़ होती है उनके ब्रेकफास्ट और इनका कोई भी टाइमिंग नहीं हो पाता है, उनके लंच का कोई टाइम नहीं होता है। अगर ब्रेकफास्ट लेट हो गया तो लंच लेट हो जाता है, लंच लेट हुआ तो डिनर आगे बढ़ जाता है।
हम्म।
तो अगर इन सब चीज़ों को अच्छे से माइंड में रखा जाए तो सुबह से लेके अगर आप अच्छे से ब्रह्म मुहूर्त में उठ के आपके प्रॉपर योगा, मेडिटेशन, एक्सरसाइज ये सब चीज़ें अगर होंगी, इसके अलावा आप प्रॉपरली टाइम पे ब्रेकफास्ट ब्रेकफास्ट भी आपकी एक क्वांटिटी और क्वालिटी पे डिपेंड करता है।
हम्म। जी।
आपको एक ऐसा नहीं है कि आपको एक प्रॉपर बस क्वांटिटी में आपने कुछ भी खाना खा लिया, आपका खाना जो है वो भी एक क्वालिटी वाला होना चाहिए, जैसे आपके स्प्राउट, सैलेड, फ्रूट्स ये सब चीज़ें आपकी डाइट में होना चाहिए।
हम्म।
ये सारे डाइट्स को फॉलो करने के बाद आपका लंच एक प्रॉपर टाइम पे और स्ट्रेस फ्री लाइफ होना चाहिए। उसके अलावा आपको डिनर भी आपका एकदम टाइम पे होना चाहिए। इन सब चीज़ों को अगर आप फॉलो करेंगे, इसके साथ अगर आप हाइजीन वगैरह ये सब चीज़ें हैं जो हैं, अगर आपके ज़रा से भी कहीं आपको अगर ऐसा लगता है कोई भी डाउट है कि आपके पीरियड्स थोड़े बहुत भी अगर इरेगुलर हो रहे हैं, टाइम से पहले आ रहे हैं या टाइम से लेट आ रहे हैं, तो आपको तुरंत आपके डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए।
हम्म।
इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आप तीन महीने चार महीने पहले एक प्रॉपर हेल्दी डाइट और इन सब चीज़ों को फॉलो करें, उसके बाद आप प्रेगनेंसी प्लान करें तो डेफिनेटली आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, ना तो Infertility ना या फिर अगर प्रेगनेंसी होने के बाद आपको कोई अबॉर्शन या इन सब चीज़ों को फेस बिल्कुल नहीं करना पड़ेगा।
जी। चलिए, बहुत ही सरल और बहुत ही आसान भाषा में आपने बांझपन जो है उसकी जानकारी दी और आयुर्वेद से भी यह संभव है, क्या इसके कारण हो सकते हैं, क्या इसका इलाज है। और डॉक्टर मोनिका से अगर आप अभी और कुछ सवाल पूछना चाहते हैं तो उनसे आप व्यक्तिगत संपर्क भी कर सकते हैं। उनके क्लिनिक का एड्रेस हमने आपको बताया, नंबर पर कॉल कर सकते हैं। डॉक्टर मोनिका, आप कार्यक्रम में शामिल हुए, तमाम अलग अलग सवालों के आपने दर्शकों के भी जवाब दिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका उसके लिए।
Thank you, thank you so much.
तो चलिए इसी के साथ हमारी खास पेशकश Ayushman में फिलहाल इतना ही। एक बार फिर हाजिर होंगे कल एक नई स्वास्थ्य संबंधी समस्या को लेकर, साथ ही बताएंगे आपको उसके उपाय। दीजिए इजाजत, नमस्कार।